तो ये चित्र देख रहे हैं आप लोग, इसको देख के आज समझ गए होंगे कि हम इन बादलों से इन पृथ्वी पर बनी हुई मकानों का क्या संबंध है, इससे समझने वाले हैं। जैसे MANDIR होता है उसके ऊपर त्रिशूल लगाए जाते हैं, मस्जिदों के ऊपर चाँद लगाए जाते हैं, या अब जो मॉडर्न बिल्डिंगें बनती हैं उसके ऊपर इस तरीके से TOWER लगा दिए जाते हैं। और हमारे बड़े बुजुर्ग कहा करते थे कि जब वर्षा हो, बादल गरजे, तो कभी पेड़ के नीचे नहीं जाना चाहिए, हरे पेड़, दूध वाले पेड़ के नीचे कभी नहीं जाना चाहिए। तो ऐसा क्यों कहते थे और क्या होता है वो आज हम लोग थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे। एक व्यक्ति थे जिनका नाम था बेंजामिन फ्रैंकलिन, जैसा कि मैंने बताया था, उन्होंने पतंग को लेकर के और आसमान में जब बादलों के बीच घर्षण होती है पदार्थों में तो उससे एक आवेश उत्पन्न होता है और वो आवेश समूहों के रूप में होता है, पुंज बनाता है, जिसे हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन पुंज, और वो बीम की तरह होता है। जब अत्यधिक आवेश होता है तो वह आवेश बादलों से पृथ्वी की तरफ आकर्षित होता है न्यूट्रलाइज होने के लिए, उदासीनीकरण के लिए। अब पृथ्वी पर अगर कोई उचित माध्यम नहीं है तो वो किसी भी जगह पर यह आवेश आपतित होता है, जिस कारण से बड़ी जनधन का नुकसान होता है, कई लोगों की जान चली जाती है। जैसे अभी आपने देखा बिहार में कई हादसे हुए, बिजली आकाशीय बिजली गिरने से लोगों की जान चली गई, उत्तर प्रदेश में हुआ, ऐसी बहुत सारी घटनाएं होती रहती हैं जिनमें बिजली के कारण लोगों की जान चली जाती है। तो इससे बचे कैसे और हमारे जो पूर्वज थे उनको ये सब ज्ञान कैसे था। वैसे इलेक्ट्रिसिटी का कंप्लीट इतिहास अभी तक का जो हमारा है वो छब्बीस सौ साल का है। छः सौ बीसी यानी ईसा के छः सौ वर्ष पहले थेल्स नामक एक दार्शनिक हुए थे, ग्रीक मैथमेटिशियन थे, उन्होंने सुझाव दिया था कि आवेश नाम की कोई चीज़ होती है, कोई प्रभाव होता है जो अंबर की और रेशम के धागे से रगड़ने के कारण आवेशित होता है। आज उसी तथ्य को आगे होते हुए आज हम जहाँ तक पहुँचे विद्युत की में, वो टोटल छब्बीस सौ सालों से अधिक का समय हो चुका है। और इस बारे में ये जो आकृति आप देख रहे हो इस पृथ्वी पर शायद उससे भी पुरानी है। तो देखते हैं कि क्या इतिहास इनके पीछे करा है। जब बादलों में धूल, धुएँ, मिट्टी के बहुत सारे कण होते हैं, इसमें धूल, धुआँ, रेत, ये सभी कण पृथ्वी से आसमान में जाते हैं, आसमान का मतलब बादलों में जाते हैं और वहाँ एकत्रित हो जाते हैं और फिर जलवाष्प की छोटी छोटी बूंदों के साथ मिलकर सघन हो जाते हैं। जब हवाएं चलती है तो ये बादल फ्लोट करते हैं, हवा में तैरते हैं, तो और तैरते हुए बादल जब आपस में टकराते हैं तो घर्षण होता है और उस घर्षण से आवेश उत्पन्न होता है। वह एक बीम बनता है, आवेशों का, इलेक्ट्रॉनों का एक समूह बनता है और वो पृथ्वी की तरफ डिस्चार्ज होने के लिए आता है। पृथ्वी पर उन जगहों पर ज़्यादा आकर्षित होता है जहाँ पर धनावेश की स्थिति संभव होती है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन पुंज होते हैं और ये इलेक्ट्रॉन पुंज निगेटिवली चार्ज होते हैं, ऋणावेशित होते हैं, और ये ऋणावेशित होने के कारण धन आवेश पर आकर डिस्चार्ज होते हैं। तो जैसे कोई अगर हरा पेड़ है तो इस हरे पेड़ के ऊपर धन आवेश पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होता है और जब इसके ऊपर कभी बिजली चमकती है, इलेक्ट्रॉन पुंज बनते हैं, तो वो बिजली इसी पेड़ पर आकर गिर जाती है, अर्थात ये ऋण आवेश इस धन आवेश से आकर मिल जाता है। उसके कारण बहुत उष्मा उत्पन्न होती है और इस बीम की वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसे वज्रपात के समान माना जाता है। पेड़ के टुकड़े भी हो जाते हैं कई बार। अब अगर मान लो वर्षा हो रही है, बिजली चमक रही है, कोई आदमी पेड़ के नीचे अगर बैठ गया तो उसकी तो मृत्यु निश्चित है अगर ऐसी घटना हुई। इसलिए सुझाव दिया जाता है कि जब भी बादल गरजे, बिजली चमके, तो कभी भी हरे पेड़ के नीचे नहीं बैठना चाहिए, उससे दूर रहना चाहिए। तो ये एक कारण हो गया। अब हमारे मंदिरों में, मस्जिदों या इन बिल्डिंगों में ये नुकीले धात्विक मेटल होते हैं कि ये नुकीले प्लेट क्यों लगाई जाती है, उसका कारण यही है कि जब बादलों में ये प्रकाश पुंज बनते हैं, इलेक्ट्रॉन पुंज, तो ये इलेक्ट्रॉन पुंज दाएँ बाएँ ना गिरकर इसके शिखर से आकर्षित हो जाते हैं और शिखर से आकर्षित होने करके ये सीधा पृथ्वी में जाकर के डिस्चार्ज हो जाते हैं, यहाँ आके ग्राउंड हो जाते हैं और यहाँ आकर न्यूट्रलाइज हो जाते हैं।
तो ये जो प्रकाश पुंज या सॉरी जो इलेक्ट्रॉन पुंज बनता है, जो आवेशों का समूह है, ये आवेश समूह इस मेटल धातु की इस आकृति जैसे कि मंदिरों पर त्रिशूल लगा होता है और ये त्रिशूल अधिक एनर्जी को अब्जॉर्ब कर लेता है और उसे पृथ्वी पर लाकर न्यूट्रलाइज कर देता है, जिस कारण इसके आसपास रहने वाले लोगों को कोई नुकसान नहीं होता, क्षति नहीं होती, मकान बचे रहते, सुरक्षित रहते हैं। ठीक वही यहाँ पर भी है, मस्जिदों के ऊपर भी जो चाँद लगाए जाते हैं, बट इसके आकार अलग अलग होते हैं, पर है वही, अगर इसके ग्राउंड से जोड़ा गया है तो इसके ऊपर जो आवेश आएगा, इन बादलों में बिजली चमकने के कारण जो इलेक्ट्रॉन पुंज बनेंगे वो यहाँ आकर्षित होते हैं, तो आसपास ये बिजली ना गिरकर इनके ऊपर गिरती है और ये बिजली इस राड से होते हुए पृथ्वी पर जा करके डिस्चार्ज हो जाती है, जिससे जनधन की हानि नहीं होती। आजकल बड़े बड़े TOWER जो बनते हैं, मॉडर्न TOWER बनते हैं, आपने देखा मुंबई जैसे, लखनऊ जैसे बड़े बड़े सिर्फ बीस बीस पचास पचास मंजिला मकान बनाते हैं, उसके ऊपर इस तरीके के TOWER लगाए जाते हैं और ये नुकीले होते हैं, ऊपर जो एकदम आखिरी सिरा होता है वो बहुत नुकीला बनाया जाता है। क्यों? क्योंकि नुकीले सिरे पर पोटेंशियल वैल्यू अधिक होती है। अब ये आसमान के जो बादल से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन पुंज है, ये इस नुकीले सिरे पर आकर आकर्षित हो जाते हैं और आकर्षित होकर के ये पुनः इस राड की सहायता से पृथ्वी में जाकर मिल जाते हैं और ये डिस्चार्ज हो जाता है, जिससे ना तो इस बिल्डिंग को कोई हानि होती है और ना ही इसके चारों तरफ रहने वाले लोगों की कोई हानि होती है। तो आकाशीय बिजली से बचने के लिए उसके आसपास के क्षेत्रों में TOWER लगाए जाते हैं, जिससे कि उन टावर्स की सहायता से आकाशीय बिजली को पृथ्वी पर निरावेशित किया जा सके और जनधन या जनहानि कम हो। जहाँ ऐसा नहीं होता है वहाँ पर आप देखेंगे बड़े बड़े जहाँ भूखंड पाए जाते हैं, आबादी कम होती है, पेड़ पौधे अधिक होते हैं और टावर्स नहीं होते, वहाँ पर यह घटना ज़्यादा होती है। आजकल इस आकाशीय बिजली का उपयोग विद्युत ऊर्जा का निर्माण करने में भी किया जाता है। बहुत सारी सरकारें हैं, देश जैसे ऑस्ट्रेलिया है, अफ्रीका है, अन्य देशों में जहाँ ज़्यादा बिजली चमकती है वहाँ पर ये आकाशीय बिजलियों को एकत्रित करने के लिए बड़े बड़े TOWER लगाए जाते हैं और उन TOWER के द्वारा उन इलेक्ट्रॉनों का इकट्ठा करके और फिर उसे स्टोर कर लेते हैं। फिर समयानुसार हम जहाँ जहाँ आवश्यकता होती है वहाँ डिस्ट्रीब्यूट करते रहते हैं। तो ये है इसके पीछे का राज कि आकाशीय बिजली से बचाने के लिए इन टावर्स पर ये धातुओं की नुकीली आकृतियाँ लगाई जाती हैं, पर इन आकृतियों को ग्राउंड पृथ्वी से जुड़ा होना चाहिए, तभी इनका वास्तविक लाभ प्राप्त होगा। सो धन्यवाद, आज के लिए इतना ही। मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, जिससे कि आने वाले टाइम में और वीडियोज आपको मिलते रहे और नोटिफिकेशन भी मिलता रहे।